Good afternoon students, ead online classes में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट लाइव बने, ठीक है, और लाइव आते ही वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें आप लोग। तो जैसे आप लोगों का पहले UPPCL TG2 के लिए क्लासेस फ्री आपकी स्टार्ट हुई थी, सेम वैसे ही स्टूडेंट आप लोगों का यहाँ आप लोगों का <clears throat> UPPCL-JE के लिए आप लोगों के जितने भी चीज़ें माइक्रोकंट्रोलर से आप लोगों को पूछता है स्टूडेंट, माइक्रोकंट्रोलर के सेक्शन से जितने भी चीज़ें आप लोगों को पूछता है उन सारी चीज़ों को हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं। माइक्रोकंट्रोलर की बात भी करेंगे कि कहाँ से किस तरह का क्वेश्चन आपका बनता है। सबसे पहले आप लोग जैसे जैसे लाइव आ रहे हैं वीडियो को लाइक और शेयर करें आप लोग। सॉलिड फाउंडेशन सीरीज़ में आप लोगों का अब जो आपके कुछ इलेक्ट्रॉनिक पार्ट भी हैं, ठीक है, उन सारे सब्जेक्ट्स को भी हम लोग देखेंगे। ठीक, क्लास आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन तीनों ब्रांच ब्रांचेस के लिए एक इम्पॉर्टेंट क्लास है, एक इम्पॉर्टेंट सेशन है। तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट लाइव बनते ही आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। बिल्कुल आपकी क्लास आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन तीनों ब्रांचेस के लिए इम्पॉर्टेंट सेशन है, इम्पॉर्टेंट क्लास है। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, ठीक है। तो मैं बात करता हूँ स्टूडेंट आप लोगों का, उमेश सर का मेंढक, सही नाम तो बहुत सही लिखा है वैसे। चलिए, सब्जेक्ट है स्टूडेंट आप लोगों का, ऊपर आपको दिख भी रहा होगा माइक्रोकंट्रोलर। तो सबसे पहली बात मैं सब्जेक्ट के बारे में करता हूँ स्टूडेंट। सबसे पहली बात को अगर हम लोग देखें तो वह आप लोगों का सिलेबस कि चाहे वो UPPCL-JE का एग्ज़ाम है या किसी भी एग्ज़ाम को electronics, electrical and instrumentation engineering में आप टारगेट करके चल रहे हैं, तो आपके माइक्रोकंट्रोलर से कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस को आप लोगों को पूछता है, ठीक है। तो सबसे पहले जनरल बातें हम लोग वहाँ पर देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें माइक्रोकंट्रोलर से आप लोगों के लिए पूछी जाती हैं। बिल्कुल बाकी सब्जेक्ट भी आप लोगों के करवाए जाएंगे, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, एनालॉग हो गया या माइक्रो प्रोसेसर, डिजिटल, ये सारी चीज़ें कराई जाएंगी आपको, ठीक है। फुल चलेगा सर या पेड नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर है। बस आपको छोटा सा काम करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करना है, ठीक है। वीडियो को, लिंक को आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करना है। सबसे पहला जो चैप्टर हम लोग पढ़ते हैं स्टूडेंट, जहाँ से आप लोगों का जनरल क्वेश्चन बनता है, वो आप लोगों का introduction of microcontroller, microcontroller का परिचय, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, इंट्रोडक्शन ऑफ माइक्रोकंट्रोलर।
सबसे पहली बात जो हम लोग देखेंगे वो आएगा आपका माइक्रो कंट्रोलर का परिचय, जिसमें history, basic history, micro processor से कंपैरिजन की क्या डिफरेंस माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर में होता है, क्या ज़रूरत माइक्रो कंट्रोलर की पड़ी थी, ठीक है। इन सारी बातों को डिस्कस करने के बाद फिर हम जो सेकंड चैप्टर पर बढ़ेंगे स्टूडेंट, वो है आप लोगों का addressing modes of 8051 microcontroller, addressing modes of 8051 microcontroller system MCS। कि 8051 MICROCONTROLLER में कौन-कौन से एड्रेसिंग मोड्स होते हैं। नेक्स्ट बात जो आती है स्टूडेंट आपकी निकल कर, वो है आप लोगों का इंस्ट्रक्शन सेट ऑफ, ठीक है, क्या कहा स्टूडेंट आप लोगों को, इंस्ट्रक्शन सेट ऑफ 8051 MICROCONTROLLER, ठीक है। नेक्स्ट जो हम लोग बात करेंगे वो बात होगी आपकी इंस्ट्रक्शन सेट की, ठीक है। इतना सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहें, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं इंस्ट्रक्शन सेट के बाद जैसे इंस्ट्रक्शन सेट हो जाएगा फिर आ जाएगा स्टूडेंट आपका प्रोग्रामिंग ऑफ 8051, ठीक है, प्रोग्रामिंग ऑफ 8051 MICROCONTROLLER। भाई सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। बिल्कुल बिल्कुल इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन तीनों ब्रांचेस के लिए क्लास है और UPPCL-JE के रिस्पेक्टिवली ये क्लासेस करवाई जा रही हैं, क्योंकि TG2 का वैकेंसी आ चुका है और बहुत जल्द आप लोगों के बीच में UPPCL-JE का वैकेंसी भी होगा। तो अभी से आप लोग अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कर दें, अभी से चीज़ों को लेकर चलना स्टार्ट करें, ठीक है। तो प्रोग्रामिंग की बात की स्टूडेंट आप लोगों की, फिर यहीं से हम बात करते हैं इसके इंटरफेसिंग और एप्लीकेशन की। तो नेक्स्ट जो चैप्टर होगा स्टूडेंट आप लोगों का वो होगा आप लोगों का interfacing, interfacing and applications of, interfacing and applications of 8051 microcontroller, ठीक है। एप्लीकेशंस बताने हैं और इंटरफेसिंग अदर डिवाइसेस से कैसे इसे कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आएगा स्टूडेंट आप लोगों का सीरियल कम्युनिकेशन। तो नेक्स्ट आता आप लोगों का 8051 MICROCONTROLLER system serial communication, ठीक है। यहाँ बात आ जाएगी आप लोगों के सीरियल कम्युनिकेशन की, जहाँ पर चाहे वो इनपुट पोर्ट के रिस्पेक्टिवली हो या आउटपुट पोर्ट के रिस्पेक्टिवली हो, ठीक है। हाँ हाँ आईसीज भी करवाएंगे, सब कुछ करवाएंगे, ध्यान से देखिएगा। अभी हम बात कर रहे हैं माइक्रो कंट्रोलर की। नेक्स्ट बात, एक क्वेश्चन आप लोगों ने लास्ट ईयर ही UPPCL-JE में देखा होगा, वो था आपका 8255, ठीक है। इसरो के एग्जाम में भी अक्सर यहाँ से क्वेश्चन रहता है। 8255A प्रोग्रामेबल, इसका नाम क्या होता है स्टूडेंट आपका? Programmable peripheral, programmable peripheral interface, ठीक है, ये होता है स्टूडेंट आप लोगों का प्रोग्रामेबल पेरिफेरल इंटरफेस। कई बार एग्जाम में लिखकर भी देता है कि फुल फॉर्म ऑफ पीपीआई, ठीक है, कि क्या फुल फॉर्म होता है पीपीआई का। फिर लास्ट जो बात हम लोग डिस्कस करेंगे स्टूडेंट वो है आप लोगों का कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स को जो आपके एग्जाम में पूछता है और आप लोगों को बहुत ज़्यादा उन टॉपिक्स को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा चीज़ें उनके बारे में देखने की नहीं है, ठीक है। इतना यूपीपीसीएल के लिए रामबाण क्लास है ये मित्रों, बिल्कुल सही बात है भाई। सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अब देखिएगा स्टूडेंट यहाँ से क्या निकला स्टूडेंट आपका कि फर्स्ट चैप्टर आप लोगों का इंट्रोडक्शन ऑफ MICROCONTROLLER, कि सबसे पहला जो चैप्टर है स्टूडेंट आप लोगों का वो है आपका MICROCONTROLLER का परिचय, ठीक है, इसमें हम इंट्रोडक्शन देखेंगे। फिर बात आएगी स्टूडेंट आपके एड्रेसिंग मोड की, फिर बात आती है स्टूडेंट आप लोगों के इंस्ट्रक्शन सेट की, फिर बात आती है हमारे प्रोग्रामिंग की, नेक्स्ट जो चैप्टर है वो प्रोग्रामिंग, फिर इंटरफेसिंग अदर डिवाइसेस के साथ और रिस्पेक्टिव एप्लीकेशन। फिर बात आती है स्टूडेंट आप लोगों के सीरियल कम्युनिकेशन की, जहां आर एस टू थर्टी टू एक most important topic recent exams का, उसे हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर आपका एट टू डबल फाइव का बेसिक इंट्रोडक्शन, और लास्ट में जो छोटी-छोटी चीज़ें एग्जाम में अक्सर आपसे पूछता है उन सारी चीज़ों को कंबाइंड फॉर्म में हम लोग डिस्कस करेंगे। लक्ष्य बैच में दो ही लेक्चर लिए हैं, पता है लक्ष्य बैच में क्लासेस अभी चल रही है, एंड नहीं हुआ है। मैंने आपको आज भी क्लास में कहा था कि यहाँ हम लोग आपको शॉर्ट रिवीजन इस सब्जेक्ट का कराएंगे। ये आप लोगों का डिटेल सिलेबस है जो आप लोगों को MICROCONTROLLER में पढ़ना है, जो चीज़ें आप लोगों को MICROCONTROLLER में देखनी है, ठीक है। बाकी आप लोगों का जो कोर्सेज में जो क्लास चल रही है वो एज इट इज चलते रहेंगी। ये आप लोगों के लिए शॉर्ट रिवीजन क्लास है और उस पर बेस्ड डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन हम आप लोगों को करवाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट इसका फटाफट से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, सभी स्टूडेंट फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम आगे की चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। क्लियर है इतना? सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अब मैं अपने सबसे पहले चैप्टर की बात करता हूं स्टूडेंट, तो फर्स्ट चैप्टर आप लोगों का इंट्रोडक्शन ऑफ MICROCONTROLLER, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं स्टूडेंट आप लोगों की, तो इंट्रोडक्शन ऑफ MICROCONTROLLER, कि MICROCONTROLLER सिस्टम एमसीएस का परिचय या इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो माइक्रोकंट्रोलर्स की बात करते हैं, माइक्रोकंट्रोलर्स को देखते हैं।
इसे स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बेसिक थोड़ा सा माइक्रो प्रोसेसर के बारे में बता देता हूँ स्टूडेंट। तो सबसे पहला टॉपिक मैंने यहाँ से क्या लिखा, माइक्रो प्रोसेसर लिखा कि माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है, माइक्रो प्रोसेसर कैसे वर्क करता है। तो माइक्रो प्रोसेसर की अगर मैं बात करता हूँ स्टूडेंट, सबसे पहले ध्यान से देखिएगा तो आपके दिमाग में डायरेक्टली बात आती है कि मैं स्टडी साउंड आ रहा होगा, अभी साउंड आप लोगों को आ रहा होगा, ठीक है भाई, साउंड आ रहा है अभी सभी लोगों को, ठीक है। टाइम टेबल एक स्टूडेंट लिख रहे हैं तो टाइम टेबल ये है भाई, डेली इसी टाइम पर आपकी क्लास रहेगी और कोई ना कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का सब्जेक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। इस टाइम पर सॉलिड फाउंडेशन सीरीज में आपका कोई ना कोई एक इलेक्ट्रॉनिक्स का सब्जेक्ट चल रहा होगा, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ से क्या कहा स्टूडेंट आपका, सबसे पहले बात याद रखनी है कि यह एक अर्धचालक युक्ति होती है, सेमीकंडक्टिंग डिवाइस होता है। इट कंसिस्ट ऑफ, इसमें क्या होता है स्टूडेंट आप लोगों का, it consist of different electronic logic circuits, ठीक है, कि क्या होते हैं आपके बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक लॉजिक सर्किट्स होते हैं, ठीक है। एक माइक्रो प्रोसेसर किससे बना होता है, डिफरेंट टाइप के इलेक्ट्रॉनिक लॉजिक सर्किट से बना हुआ होता है, जिनको किसके द्वारा जोड़ा गया होता है स्टूडेंट आपका, या आप कहेंगे कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की अगर मैं बात करता हूं तो मैन्युफैक्चर्ड बाय, ठीक है, कि this is manufactured by VLSI technology, ठीक है, किसके द्वारा बनाया जाता है स्टूडेंट आप लोगों का, वीएलएसआई टेक्नोलॉजी के द्वारा बनाया जाता है। यहां से एक बात को ध्यान से देखिएगा कि अगर मैं वीएलएसआई की बात करता हूं तो ये रिप्रेजेंट करता है स्टूडेंट आपका किसे, वेरी लार्ज स्केल, यहाँ से अगर हम लोग लेकर भी चलें, this is very large scale integration का फुल फॉर्म अगर हम लोग देखें तो ये क्या होता है स्टूडेंट आप लोगों का, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। तो मेरे साथ साथ चीज़ों को रिमाइंड करते रहें, चीज़ों को याद करते रहें। माइक्रो प्रोसेसर के बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन में तीन बातें याद रखिए। पहली बात कि एक सेमीकंडक्टिंग डिवाइस होता है, ठीक है, यहाँ से अगर मैं देखता भी हूँ तो हमने क्या कहा कि एक सेमीकंडक्टिंग डिवाइस होता है। दूसरी बात, ये डिफरेंट टाइप के इलेक्ट्रॉनिक लॉजिक सर्किट से बना होता है। तीसरी बात, किस टेक्नोलॉजी से मैन्युफैक्चर होता है आपका, very large scale integration VLSI technology से इसे क्या किया गया होता है, फैब्रिकेट किया गया होता है। इस फुल फॉर्म को ध्यान से देखें, नोट्स को साथ के साथ बनाते रहें, सभी स्टूडेंट्स नोट्स साथ के साथ बनाते रहें भाई, ठीक है। बाद में प्रॉब्लम होती है एक साथ बनाने में, इसलिए साथ के साथ आप लोग नोट्स को बनाते रहें। ध्यान से देखें हर एक चीज़ को कि यहाँ बात आई थी सेमीकंडक्टिंग डिवाइस होता है, ये आप लोगों का डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक लॉजिक सर्किट से बनता है, और क्या होता है ये very large scale integration technology पर बेस्ड होता है। क्लियर इतना? तो ये पहली बात हो गई स्टूडेंट आपकी, किसके बारे में, माइक्रो प्रोसेसर के बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में। अब वहीं अगर मैं दूसरी बात करता हूँ स्टूडेंट, तो दूसरी बात यहाँ से निकल कर आती है इसके वर्किंग की, ठीक है, जिसमें सबसे पहली बात अगर मैं देखूँ स्टूडेंट, तो ये क्या करता है स्टूडेंट आप लोगों का, इसमें या ये आप लोगों का कंप्यूटिंग ऑपरेशन कर सकता है। Micro processor can perform computing action. ये कैसे एक्शन को, गणना को कर सकता है, कंप्यूटिंग एक्शन को कर सकता है, पर साथ के साथ इसमें क्या होता है स्टूडेंट आप लोगों का, डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी भी होती है, ठीक है। क्या कहा कि साथ के साथ हमने क्या कहा कि डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी भी इसमें होती है, डिसीजन लेने की कैपेबिलिटी भी होती है। अब कैसे होती है, फॉर एग्जांपल आप लोगों ने देखा भी होगा कि जब हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता था माइक्रो प्रोसेसर में, तो क्या होता है स्टूडेंट, जो हमारा प्रोग्राम काउंटर होता है, इसे हम लोग नहीं कहते हैं कि नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन के एड्रेस को डिफाइन करना, होल्ड करना, ये अपने आप क्या करता है स्टूडेंट आप लोगों को ऑटोमेटिकली सिक्वेंशियली, आपका ऑटोमेटिकली कहिए या सिक्वेंशियली कहिए, अपने आप क्या होता है आपका चेंज होते रहता है सिक्वेंशियली, ठीक है। ये क्या होता रहता है, खुद से चेंज होते रहता है। तो ऑटोमेटिकली या सिक्वेंशियली क्या हो जाता है आपका, चेंज हो जाता है। सही है इतना?
तो यहाँ से हम लोगों ने क्या कहा स्टूडेंट, अब ध्यान से देखिएगा कि आपको माइक्रो प्रोसेसर के बारे में बेसिक क्या-क्या बातें याद रखनी है। एक एक बात आपको क्लास के साथ याद होगी, इस बात की गारंटी है। और ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी रहता है। पहली बात मैंने कही कि सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है। दूसरी बात हमने कही कि इलेक्ट्रॉनिक लॉजिक सर्किट होते हैं इसमें, ये भी सही है। तीसरी बात हमने कही कि किससे बनाया जाता है, किस टेक्नोलॉजी से बनाया जाता है, तो वो आपका VLSI technology, very large scale integration. अभी बात कंट्रोलर की नहीं कर रहा हूं, अभी बात कर रहा हूं सब्जेक्ट की जो हम लोग ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, माइक्रो प्रोसेसर। अभी मैं प्रोसेसर की बात कर रहा हूं। अगली बात आई स्टूडेंट आपके इसके कुछ वर्किंग की, कि ये क्या कर सकता है, कंप्यूटिंग एप्लीकेशन को कर सकता है, कंप्यूटिंग ऑपरेशन को कर सकता है। दूसरी बात निकल कर आई स्टूडेंट आप लोगों की कि इसमें डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी भी होता है, इसीलिए अपने आप प्रोग्राम काउंटर क्या होने लगता है, इंक्रीमेंट होने लगता है, इंक्रीमेंट उसमें आने लगता है, ठीक है इतना। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में आया हुआ, जो आपके ट्रिपल सी का एग्जाम होता है वहां पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या था, ध्यान से देखना। क्वेश्चन था स्टूडेंट आप लोगों का कि which of the following is known as CPU of digital computers. ठीक है, क्या कहा स्टूडेंट आप लोगों का कि सीपीयू ऑफ डिजिटल कंप्यूटर किसे कहते हैं, या डिजिटल कंप्यूटर्स का सीपीयू किसे कहा जाता है। तो सीपीयू ऑफ डिजिटल कंप्यूटर्स की बात करता हूं तो कौन होता है स्टूडेंट आपका, माइक्रो प्रोसेसर ही होता है, कंट्रोलर नहीं, माइक्रो प्रोसेसर। ठीक है, तो इतनी बातों को नोट कर लें और जिस स्टूडेंट को डाउट हो या नहीं समझ आ रहा हो वो भी फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिखें। बेसिक सी बातें लिखी हैं, ध्यान से देखें, पढ़ें और बताएं। UPPCL live A batch में सर आप इस टाइम क्लास नहीं ले रहे हैं। हाँ, UPPCL live A में नहीं लेते हैं, इस टाइम पर हमारी क्लास नहीं होती उस बैच में। अच्छा, नॉर्मली पूछ रहे हो, आज से क्लास स्टार्ट हो गई है, 11:30 पर आप लोगों की क्लास थी आज भी। नमस्ते नमस्ते लड्डू जी, क्लियर है इतना? तो बेसिक क्वेश्चंस जो यहाँ से निकल कर आए उन्हें ध्यान से देखते रहे, समझते रहें। हाँ, तन्मय जी तो थे क्लास में। सिक्वेंशियल के पहले लिखा है ऑटोमेटिक, पूरा नहीं लिखा है, ऑटोमेटिक है वो। तो ये सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जैसे जैसे टॉपिक होंगे वैसे वैसे मैं आप लोगों को एमसीक्यूज भी टॉपिक्स के करवाते रहूंगा।
अगली बात देखिएगा स्टूडेंट, नेक्स्ट आता आपका block diagram of micro processor. Next बात निकल कर आई स्टूडेंट आप लोगों की block diagram of micro processor, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर की बात हो रही है स्टूडेंट आप लोगों की, माइक्रो प्रोसेसर, कि माइक्रो प्रोसेसर का हम लोग अब ब्लॉक डायग्राम देखने जा रहे हैं, ठीक है, कि क्या-क्या इसमें होता है। तो आपके यूपीपीसीएल जेई का ही क्वेश्चन है कि माइक्रो प्रोसेसर कंसिस्टेड ऑफ, कि एक माइक्रो प्रोसेसर में होता है। अब क्या-क्या होता है उन बातों को ध्यान से देखेगा। सबसे पहले हम लोग जानते हैं जो सबसे पहली चीज होती है स्टूडेंट आपकी, वो होता आपका A L U, arithmetic and logic unit. फिर दूसरी बात अगर मैं करता हूँ, इस ऑपरेशन को परफॉर्म कराने के लिए जरूरत पड़ती है किसकी, एक्यूमुलेटर की, ठीक है। फिर यहीं से अगर हम लोग देखते हैं कि अगला जो आता है वो होता है आपका जनरल पर्पस रजिस्टर। क्या होता है स्टूडेंट आपका, नेक्स्ट होता है जनरल पर्पस रजिस्टर। तो सबसे पहली बात हमने कही कि एक आपका ए एल यू होता है, ए एल यू कहने का मतलब अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। फिर दूसरी बात आती है आपके accumulator and general purpose register. एक एक्यूमुलेटर हो गया और एक क्या हो गया आप लोगों का, जनरल पर्पस रजिस्टर हो गया। फिर इसी तरह से अगर आप बात करेंगे स्टूडेंट तो यहाँ आपका सबसे पहले बात आती है कि ये होता आपका स्टैक पॉइंटर। क्या होता है, स्टैक पॉइंटर होता है इसमें। फिर दूसरी बात आती है स्टूडेंट आपकी कि इसी तरह से हमारे पास क्या होता है, प्रोग्राम काउंटर होता है। यही अगर हम लोग देखेंगे भी तो दिस इज प्रोग्राम काउंटर, जिसे पीसी लिखते हैं। तो ये होता आप लोगों का एसपी, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग बात करते हैं तो पीसी, प्रोग्राम काउंटर, ठीक। तो ये अभी तो हमने क्या कहा स्टूडेंट आपका, सबसे पहले बेसिक जो पार्ट्स या बेसिक जो चीजें आप लोगों की माइक्रो प्रोसेसर में, ALU, accumulator, general purpose register, program counter. फिर बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की नेक्स्ट, तो वो होता है आपका टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट, ठीक है। क्या कहा, टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट। अगली बात आती है टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट की। ऐसी ही बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट। नेक्स्ट क्या होता है, इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट। अभी इनके बारे में बेसिक चीजों को देखेंगे भी हम लोग, ध्यान से देखते रहें और समझते हुए नोट डाउन जरूर करें कि अगली बात आती है timer and control circuit, next आता आपका इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट आपका। तो ये कहने का मतलब क्या है स्टूडेंट आपका, ये वो बेसिक चीजें हैं जो माइक्रो प्रोसेसर में होती हैं। अब यहीं से अगर मैं बात करता हूं कुछ अदर पैरामीटर की, जैसे अगर मैं सिर्फ आउटवर्ड बना रहा हूं तो आउटवर्ड कौन होता है स्टूडेंट आपका, एड्रेस। तो एड्रेस बस, ठीक है, बस क्या होता है? कॉम्बिनेशन ऑफ पैरेलल वायर्स, कि पैरेलल वायर्स का समांतर में तारों का गुच्छा होता है। ठीक है, फिर मैंने यहीं से क्या कहा कि ये एक बाई डायरेक्शनल सिंबल बना दिया। बाई डायरेक्शनल कौन होता है स्टूडेंट आपका? डेटा होता है। तो ये आ जाएगा आपका डेटा बस। डेटा बस कैसी होती है? बाई डायरेक्शनल होती है। फिर हमने बाहर को आउटवर्ड बनाया स्टूडेंट आप लोगों का, तो ये हो गया आप लोगों का कंट्रोल बस। ठीक है, ये कौन सी होती है आपकी? कंट्रोल बस। फिर हमने सिर्फ इनवर्ड साइन बनाया कुछ इस तरह से, तो ये होता है स्टूडेंट आप लोगों का इंटरप्ट बस या इंटरप्ट कंट्रोल बस। ठीक है, तो अब इसे ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट कि आपसे क्वेश्चन पूछता है एक माइक्रो प्रोसेसर में क्या-क्या होता है। तो अब आपकी समझ में बात आ भी रही होगी कि एक माइक्रो प्रोसेसर में अगर हमें पूछेगा तो क्या होता है? एएलयू होता है। अब एएलयू की भी बात करता हूँ, फुल फॉर्म इसकी देखता हूँ तो ये होता है आपका arithmetic, arithmetic and logic unit, arithmetic and logic unit. Arithmetic और लॉजिक यूनिट कहने का मतलब है जो आपके अरिथमेटिक एंड लॉजिक ऑपरेशंस को, फंक्शंस को परफॉर्म करता है। ऐसे ही हमने बात कही एक्यूमुलेटर की। एक्यूमुलेटर क्या करता है स्टूडेंट आपका? इसे रिप्रेजेंट करते हैं हम ए से। जितने भी अरिथमेटिक या लॉजिक ऑपरेशंस होगा उसमें हमेशा एक डेटा एक्यूमुलेटर से लिया जाएगा और जो रिजल्टेंट आएगा वो भी कहाँ जाएगा स्टूडेंट आपका? एक्यूमुलेटर में जाकर ही स्टोर होगा। ध्यान से सुने मेरी बातों को और नोट डाउन जरूर करते रहें। फिर बात आती है स्टूडेंट आपकी जनरल पर्पस रजिस्टर जीपीआर। ये किसके लिए होता है स्टूडेंट आप लोगों का? टेम्पररी डेटा स्टोरेज के लिए during the execution of program. कि प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के टाइम पर डेटा को टेम्पररी स्टोर करने के लिए। ठीक है, फिर अगली बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की, यहीं से मैंने एसपी कहा। एसपी होता है आपका स्टैक पॉइंटर। स्टैक पॉइंटर क्या करता है? ये होल्ड करता है किस एड्रेस को? स्टैक के टॉप मोस्ट लेयर के एड्रेस को। सही है इतना। फिर अगली बात कही हमने प्रोग्राम काउंटर पीसी की। ठीक है, तो प्रोग्राम काउंटर क्या करता है स्टूडेंट आपका? नेक्स्ट एग्जीक्यूटिव इंस्ट्रक्शन के एड्रेस को होल्ड करने का काम करता है। अगला जो इंस्ट्रक्शन आने वाला है उसके एड्रेस को होल्ड करने का काम करता है। तो ये कुछ बेसिक आप लोगों की एब्रीविएशन थे जिनका फुल फॉर्म है। तो यहाँ से ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट कि हमारे प्रोग्राम अगर हम बात भी करते हैं तो क्या कहा, एक माइक्रो प्रोसेसर में क्या-क्या होता है स्टूडेंट आपका। सबसे पहली बात आई कि सर एएलयू होता है, अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट होता है, एक्यूमुलेटर होता है।
ठीक है, जनरल पर्पस रजिस्टर होता है। और क्या होता है आपका? स्टैक पॉइंटर होता है। फोर्थ हो गया स्टैक पॉइंटर। फिफ्थ आ गया आपका प्रोग्राम काउंटर होता है। सिक्स बात आई आपकी टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट होता है। सेवंथ बात आई आप लोगों की इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट होता है। तो जब भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे कि माइक्रो प्रोसेसर कंसिस्ट ऑफ या consisting of ALU, stack pointer, program counter, accumulator, general purpose register, timer and control circuit and interrupt control circuit. तो यहाँ तक फटाफट से नोट डाउन कर लें। बिल्कुल DRDO के लिए भी हेल्पफुल है, पर CBT-2 के लिए, CBT-1 के लिए सिर्फ कोपा ट्रेड में हेल्पफुल कर सकता है, बाकी में नहीं है। क्लियर है इतना? इसे फटाफट से नोट कर लें, जैसे नोट हो जाए तुरंत बताएं। ये जो बातें अभी चल रही हैं ये माइक्रो प्रोसेसर के बारे में है। वो सारा इंस्ट्रक्शन रजिस्टर वो सारे रजिस्टर में आ गया। ठीक है सर, बाकी क्लास की टाइम टेबल चलिए, बाकी इसके बाद इंग्लिश की क्लास है 4 बजे से हो गया है। अब देखिएगा, अब क्या था स्टूडेंट आपका कि माइक्रो प्रोसेसर में कुछ ऐसी कमियां थी जिसकी वजह से माइक्रो कंट्रोलर इंट्रोड्यूस हुआ। तो अगली बात करते हैं स्टूडेंट अब हम लोग माइक्रो कंट्रोलर की। एक माइक्रो कंट्रोलर में क्या क्या होता है, अब ध्यान से देखिएगा ये एक माइक्रो कंट्रोलर क्या होता है। ठीक है, तो micro processor, there are so many drawbacks of micro processor which are overcome by micro controller, जिनको ओवरकम किया गया किससे आप लोगों का? हाँ हाँ, उत्तराखंड के लिए भी ठीक है, यूपी के लिए भी ठीक है, सबके लिए ठीक है भाई। चलिए माइक्रो कंट्रोलर की अगर मैं बात करता हूँ स्टूडेंट, तो सबसे पहले बात आती है आप लोगों की कि ये बनता किससे आप लोगों का? माइक्रो प्रोसेसर से। तो हमने सबसे पहली बात कही कि ये क्या होता आपका? एक्सटेंशन ऑफ माइक्रो प्रोसेसर। ठीक है, ये क्या होता आपका? एक्सटेंशन ऑफ माइक्रो प्रोसेसर। ये माइक्रो प्रोसेसर का ही एक एक्सटेंशन या एक विस्तृत रूप होता है, जिसे आप बनाते कैसे अगर हम इसके फिजिकल स्ट्रक्चर को देखें, इसके अंदर क्या होता है स्टूडेंट आप लोगों का? It consist of all features of micro processor, all features of micro processor unit. इसके अंदर माइक्रो प्रोसेसर के सभी गुण होते हैं। ठीक है, अब कौन-कौन से गुण होते हैं स्टूडेंट आप लोगों का, यहां से अगर हम लोग बात भी करें कि ऑल फीचर्स में देखें तो जैसे अभी हमने ब्लॉक डायग्राम बनाया था, कि एएलयू होता है, ठीक है। फिर आप लोगों का यहीं से हमने क्या कहा था, स्टैक पॉइंटर होता है, फिर प्रोग्राम काउंटर होता है, ठीक है। फिर हमने क्या कहा था, एक्यूमुलेटर होता है, फिर हमने कहा था जनरल पर्पस रजिस्टर होता है, ठीक है। फिर हमने कहा था स्टूडेंट आप लोगों को टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट, ठीक है। ये क्या होता है आप लोगों का, टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट होता है। या इसी तरीके से अगर मैं बात करूं तो ये होता है स्टूडेंट आप लोगों का इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट, ठीक है। क्या होता है आपका इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट। ये सारी चीजें कहां पर थी, माइक्रो प्रोसेसर में थी। ये सारी चीजें आप लोगों की इंक्लूड थी माइक्रो प्रोसेसर में। इसके साथ साथ कुछ और चीजें भी होती हैं, ठीक है। अब वो क्या होती हैं स्टूडेंट आपकी, वही चीजों की अगर मैं बात करता हूं तो उसमें सबसे पहला आता आपका रोम एंड रैम का, ठीक है, क्योंकि माइक्रो प्रोसेसर में इनबिल्ट मेमोरी नहीं था तो रोम और रैम आ गया आप लोगों का, ठीक है। फिर बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की serial IO port, serial input output port, ठीक है। फिर ऐसे ही बात करता हूं अगर मैं यहाँ से, तो अगली बात जो नहीं आई वो थी आपकी parallel IO port, parallel input output port. फिर इसी तरह से अगर मैं बात करता हूं स्टूडेंट आप लोगों का सीरियल आईओ पोर्ट हो गया, पैरेलल आईओ पोर्ट हो गया, रोम हो गया, रैम हो गया, सीरियल आईओ पोर्ट हो गया, पैरेलल आईओ पोर्ट हो गया। फिर बात आती है आपकी timer and counter circuit, timer and counter circuit, ठीक है, कि टाइमर एंड क्या होता है आप लोगों का, काउंटर सर्किट होता है। फिर इसी के साथ देखूं तो क्लॉक सिग्नल जनरेटर होता है, ठीक है। ये क्या कहा आप लोगों से, clock sorry clock signal generator होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है आपका, क्लॉक सिग्नल जनरेटर भी होता है, ठीक है। ध्यान से देखें, एक एक बात को लिखते रहे हैं। डिटेल में माइक्रोकंट्रोलर आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है, जो कि आपके यूपीपीसीएल जेई का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट में से एक है, ठीक है। तो ये क्या कहा स्टूडेंट आप लोगों का, ये सारे पैरामीटर्स आपके, तो यहाँ हमने क्या कहा कि इसे अब अगर हम लोग देखें भी, इसे अगर हम लोग जनरली बात भी करते हैं, ठीक है, तो ये कैसे निकल के आ जाएगा स्टूडेंट आपका। यहाँ फर्स्ट पार्ट को अगर आप देखेंगे, सिर्फ इतने पार्ट की बात अगर हम करते हैं तो ये क्या स्टूडेंट आप लोगों का, ये आप लोगों का माइक्रो प्रोसेसर यूनिट है, ठीक है। प्लस यहीं से अगर हम लोग देखते हैं तो ये चीज़ें क्या हुई हैं स्टूडेंट आप लोगों की, यहाँ से अगर हम लोग देखेंगे भी तो ये चीज़ें आपकी न्यू ऐड हुई हैं, नई ऐड हुई माइक्रो प्रोसेसर के साथ, और इन दोनों को मिलाकर ही क्या बनता है स्टूडेंट आप लोगों का, माइक्रो कंट्रोलर बनता है। तो ये आप लोगों का आ जाता है माइक्रो कंट्रोलर सिस्टम, ठीक है, ये आपका एमसीएस बन जाता है। तो बोलने का मतलब क्या आपका कि माइक्रो कंट्रोलर की जब हम लोग बात करते हैं, माइक्रो कंट्रोलर को जब देखते हैं तो माइक्रो कंट्रोलर में माइक्रो प्रोसेसर के सारी प्रॉपर्टीज हैं, साथ में कुछ नई प्रॉपर्टीज भी हैं। तो यहाँ तक फटाफट से सभी स्टूडेंट नोट कर लें, और अगर कोई डाउट हो तो वो भी बताएं।
क्लियर है इतना? टाइम टेबल यही है भाई साहब, ठीक है। क्लास आपकी तीन बजे से रहेगी, चार बजे से आपकी इंग्लिश की क्लास है फिर, ठीक है। RAM volatile, statics, ROM non volatile, dynamic, very good. सभी स्टूडेंट आंसर देते रहें। UPPCL-JE के लिए माइक्रो कंट्रोलर मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट में है। माइक्रो कंट्रोलर, पीएलसी, स्काडा आप देख रहे होंगे लास्ट कुछ सालों के एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस को यहाँ से पूछा है। और इलेक्ट्रॉनिक्स का तो खैर कोर्स सब्जेक्ट है, तो यहाँ तो ये अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता ही है, ठीक है। SP and PC, SP and PC क्या होता है अभी तो बताया था, ठीक है। पीछे देखो जरा, अभी थोड़ी देर पहले तो लिखाया था। एसपी क्या होता है? स्टैक पॉइंटर होता है। पीसी क्या होता है आपका? प्रोग्राम काउंटर होता है, ये तो लिखाया है। Stack pointer, program counter, GPR का मतलब होता है आपका जनरल पर्पज रजिस्टर, ठीक है। स्टैक पॉइंटर क्या करता है? टॉप मोस्ट एड्रेस को, किसके top most? The top most address of stack is hold by stack pointer. Stack के सबसे ऊपर ले, स्टैक अलग चीज है, स्टैक पॉइंटर अलग है। स्टैक पॉइंटर मतलब स्टैक के टॉप एड्रेस को इंडिकेट करवाना। प्रोग्राम काउंटर अगले आने वाले इंस्ट्रक्शन के एड्रेस को होल्ड करता है, ठीक है। Stack pointer, timer and counter and timer और कंट्रोल सर्किट में क्या अंतर है? ये अंतर आपका जब हम आगे बढ़ेंगे तो वो अंतर दिखेगा आपको कि दोनों में क्या अंतर था। तो अब अगर हम यहाँ से देखते हैं स्टूडेंट कि एक माइक्रो कंट्रोलर में क्या ऐसे फीचर्स थे या क्या नई चीज़ें आई थी लगकर, तो नेक्स्ट बात देखते हैं स्टूडेंट, यहीं से हम लोग block diagram of microcontroller, ध्यान से देखिएगा student, block diagram of microcontroller, ठीक है, कि माइक्रो कंट्रोलर का block diagram, block diagram of microcontroller system MCS, ठीक है। इसके ब्लॉक डायग्राम की बात करते हैं कि इसका ब्लॉक डायग्राम कैसा होता है। ध्यान से देखिएगा इसके ब्लॉक डायग्राम को। यहाँ अगर हम लोग माइक्रो प्रोसेसर की बात, ओ, माइक्रो कंट्रोलर की बात करते हैं स्टूडेंट, सबसे पहले तो माइक्रो प्रोसेसर के पार्ट्स को लिखिए, जिसमें क्या था आपका, भाई सबसे पहले जो निकल कर आया था वो था आपका arithmetic and logic unit ALU। फिर दूसरी बात जो निकल कर आई थी वो थी आपकी एक्यूमुलेटर, ठीक है। फिर तीसरी बात जो थी स्टूडेंट आप लोगों की वो था आपका general purpose register, GPR, general purpose register, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात जो आई थी स्टूडेंट आप लोगों की वो था आपका स्टैक पॉइंटर, ठीक है। फिर यहीं से हमने देखा था तो वो था आपका प्रोग्राम काउंटर। तो ये तो कुछ चीज़ें बेसिक अभी आपकी जो कहाँ पर होती हैं, माइक्रो प्रोसेसर में भी थी, ये देखिएगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें अभी तक माइक्रो प्रोसेसर में भी थी। देखें सबसे पहले हमने क्या कहा, ए एल यू कहा, ठीक है, कि सबसे पहले आ गया आपका A L U arithmetic logic unit, फिर आया एक्यूमुलेटर, फिर आया जनरल पर्पज रजिस्टर, फिर आया आपका स्टैक पॉइंटर, फिर आया आपका प्रोग्राम काउंटर, ठीक है। फिर यहीं से अब अगली बात जब हमने देखी थी तो तब था स्टूडेंट आप लोगों का टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट, ठीक है, ये था टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट, ठीक है, टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट, ठीक। फिर इसी के साथ था आप लोगों का इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट, यहीं से हमने देखा था इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट। नेक्स्ट क्या था आपका, इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट था, ठीक है, इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट। फिर अगली बात जब हमने देखी स्टूडेंट आप लोगों की, तो अब आपका आता है timer and counter circuit, timer and counter circuit, ठीक है। नेक्स्ट जो आता है आप लोगों का टाइमर एंड काउंटर सर्किट, ठीक है। अब यहीं से देखेगा ऊपर अगर हम लोग देखते हैं तो ये हो गया स्टैक पॉइंटर, प्रोग्राम काउंटर, ठीक है। ये आ जाता आप लोगों का serial I O port, input output port, serial input output port. फिर ऐसे ही अगर हम बात करेंगे तो नेक्स्ट आता आपका parallel input output port, parallel I O port, clear है इतना? तो ये आ गया आप लोगों का सीरियल आई ओ पोर्ट, ये हो गया आपका पैरेलल आई ओ पोर्ट, ठीक है। सबसे पहले हमने बात क्या कही थी कि ये आप लोगों का टाइमर एंड काउंटर सर्किट, फिर आ गया आपका इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट, फिर आ गया आपका टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट। तो टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट इसे ध्यान से देखेगा। सबसे पहले ये, ये कहाँ का पार्ट है स्टूडेंट आपका माइक्रो कंट्रोलर में नया है। सीरियल आईओ पोर्ट ये भी नया है आपका। फिर ऐसे अगर हम बात करते हैं पैरेलल आईओ पोर्ट, तो ये भी क्या आपका माइक्रो प्रोसेसर में नहीं था। जो पढ़ा रहे हैं पढ़ लो, फिर आगे देखना क्या पढ़ाया जाएगा, ठीक है। जो चीज़ें बताई जा रही हैं उन पर ध्यान दें, बाकी की बातों पर ध्यान ना दें। मैं आपके कमेंट्स को इसलिए नहीं देख रहा हूँ क्योंकि अगर कमेंट्स देखने लगूंगा तो बोर्ड पर नहीं बता पाऊंगा बहुत ज़्यादा चीज़ें। और अभी मुझे जहाँ तक लगता है आपके लिए इंपॉर्टेंट ये बोर्ड वाली चीज़ें हैं जो लिखाई जा रही हैं, कमेंट्स लाइफ टाइम चलते रहेंगे। अच्छा, और कुछ ऐसे ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स स्टूडेंट जो आपके नए थे, जैसे आपका रोम हो गया, ठीक है, ऐसे ही आप लोगों का रैम हो गया, फिर बात आती है आपकी क्लॉक जनरेटर सर्किट हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, क्लॉक जनरेटर कहिए या क्लॉक जनरेटिंग सर्किट कहिए।
तो रोम हो गया स्टूडेंट आपका, रैम हो गया, क्लॉक जनरेटिंग सर्किट हो गया, ठीक है। ये भी क्या है स्टूडेंट आपके माइक्रो कंट्रोलर के पार्ट हैं और इम्पॉर्टेंट पार्ट्स हैं, ठीक है। ये हो गया रोम, फिर इसी तरह से अगर हम बात करते हैं तो ये हो गया आपका रैम, फिर हो गया आप लोगों का क्लॉक जनरेटिंग सर्किट, ये क्लॉक को जनरेट करने वाला सर्किट, ठीक है। आईओसीएल के लिए क्या पढ़ना है, जो आपके टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं वही आप लोगों को पढ़ने हैं, ठीक है। तो अब ये देखिए स्टूडेंट, ये बेसिकली क्या आप लोगों का यहाँ से अब अगर हम लोग बात भी करते हैं तो ये आपके माइक्रोकंट्रोलर के अंदर की चीज़ें हैं। एक माइक्रोकंट्रोलर में क्या-क्या होता है, ठीक है। तो ये अब आप देख सकते हैं कि सबसे पहले अगर मैं नॉर्मल भी कहूँ स्टूडेंट, नॉर्मली बात भी करता हूँ तो एएलयू है आप लोगों का। यहाँ से अगर हम लोग लेकर भी चलें कि एएलयू को अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट को देखते हैं तो ये क्या स्टूडेंट आप लोगों का ये एक्यूमुलेटर हो गया या जनरल पर्पज रजिस्टर हो गया, ठीक है, या फिर प्रोग्राम काउंटर हो गया आपका, ठीक है। ये या इसी तरह से अगर मैं बात करता हूँ स्टैक पॉइंटर की, ठीक है, तो ये सब क्या स्टूडेंट आपके, ये आपके माइक्रो प्रोसेसर में भी थे, ठीक है। यहीं से अगली बात मैं करता हूँ तो ये था आप लोगों का टाइमर एंड कंट्रोल सर्किट, ये भी था माइक्रो प्रोसेसर में। इंटरप्ट कंट्रोल सर्किट ये भी माइक्रो प्रोसेसर में था। बाकी जितनी चीज़ें रेड की हुई हैं या रेड ब्रैकेट में है या रेड बॉक्स में है, वो चीज़ें माइक्रो प्रोसेसर में नहीं थी, वो चीज़ें यहाँ पर क्या है स्टूडेंट आपकी नहीं है। तो ये इतना, तो इसे ध्यान से देखें स्टूडेंट, ये आप लोगों का माइक्रो कंट्रोलर का ब्लॉक डायग्राम, ठीक है, ध्यान से देख लीजिए, एग्जाम में पूछता भी है, ठीक है। यहीं से अगर मैं बात करूंगा, सिंपल से अगर मैं लिखूं भी तो आउटवर्ड डायरेक्शन में अगर मैं इस तरह से दिखा रहा हूं तो आउटवर्ड कौन होता है स्टूडेंट आपका, कंट्रोल बस होती है, तो ये आ गया आपका कंट्रोल बस, ठीक है। इसी तरह से मैंने क्या कहा स्टूडेंट आप लोगों को, यहीं से इनवर्ड अगर आप देखेंगे तो ये क्या आएगा, मल्टीप्लाई, या दोनों डायरेक्शन में अगर आप लोग देखते हैं, ठीक है, बाई डायरेक्शनल अगर हम लोग लेकर चलते हैं कुछ इस प्रकार से, तो ये आ जाएगा आपका मल्टीप्लेक्स्ड, ये क्या बनेगा आपका multiplexed IO ports, input output ports, ठीक है, मल्टीप्लेक्स्ड इनपुट आउटपुट पोर्ट्स। ध्यान से देखें सभी स्टूडेंट। अब मैं आपसे बात करता हूं कि एग्जामिनेशन में क्वेश्चन क्या पूछता है। एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है स्टूडेंट आप लोगों के यूपीपीसीएल जेई का ही क्वेश्चन था स्टूडेंट आप लोगों का, MICROCONTROLLER कंसिस्ट ऑफ।
ठीक है, माइक्रो कंट्रोलर कंसिस्ट ऑफ, कि माइक्रो कंट्रोलर में क्या-क्या होता है। तो माइक्रो कंट्रोलर में अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले तो क्या निकल कर आता है आपका, एक पूरा का पूरा माइक्रो प्रोसेसर होता है। ठीक है, क्या कहा, माइक्रो प्रोसेसर होता है, प्लस इसके साथ आपकी रैम आ जाती है और रोम आ जाता है। फिर इसी तरह से अगर आप देखेंगे तो ये आ जाता है आपका serial and parallel IO port, serial and parallel input output ports, IO ports. ठीक है, फिर यहीं से अगर मैं बात करता हूं तो प्लस ये आ जाएगा आपका टाइमर एंड काउंटर सर्किट। ठीक है, ये क्या आ जाता है, टाइमर एंड काउंटर सर्किट। तो ये चीज़ें क्या हैं स्टूडेंट आप लोगों की, ये चीज़ों से मिलकर एक माइक्रो कंट्रोलर बना होता है। ठीक है, तो सबसे पहली बात माइक्रो प्रोसेसर होता है, रैम और रोम होता है, फिर आप लोगों का सीरियल और पैरेलल आईओ पोर्ट्स होते हैं, और फिर अगली बात आती है आपकी टाइमर कंट्रोल काउंटर सर्किट होता है। ध्यान से एक एक बात को मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं ताकि आपको दोबारा रिवाइज करने की जरूरत ना पड़े, चीजें ऑटोमेटिकली आपके माइंड में सेट होते हुए चलनी चाहिए। ठीक है, नहीं समझ आ रहा है कहीं पर तो तुरंत कमेंट बॉक्स में लिखें, चुप नहीं रहना है, डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, आप तुरंत पूछें जहां पर नहीं समझ आ रहा है। ठीक है, तो उस बात को आपको तुरंत क्लियर कर दिया जाएगा। चलिए यहाँ तक फटाफट से नोट कर लीजिए सभी स्टूडेंट, और जैसे नोट हो जाए तुरंत आप लोग कमेंट बॉक्स में नोटेड लिखें। चलिए ठीक है सर, आईयूसीएल के लिए क्या पढ़ें? आईयूसीएल के लिए जो आप लोगों का टेक्निकल सब्जेक्ट्स आपके, ठीक है, पेड कोर्स में करवाए हुए हैं, वही सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने भी कोर्स सब्जेक्ट्स हैं वो सारे पढ़ने हैं। नीचे अच्छे से नहीं दिख रहा है, नीचे कुछ ज़्यादा है भी नहीं। यहाँ एरो आउटवर्ड है वो कंट्रोल बस का है, और जो आपका बायडायरेक्शनल है वो मल्टीप्लेक्स आईओ पोर्ट्स है। ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर यूट्यूब पर पहले का पढ़ाया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, पिछले लेक्चर्स में आप लोगों को ये मिल जाएगा। माइक्रो प्रोसेसर कंट्रोलर नहीं पढ़ाया है, हो गया इतना? अरे भाई जहां पर नहीं समझ आ रहा हो तुरंत पूछें आप लोग।
क्लियर है इतना? नोटेड, वेरी गुड। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट बात आती है आपकी कि क्या बेसिक डिफरेंस है माइक्रो प्रोसेसर एंड कंट्रोलर में। तो नेक्स्ट टॉपिक लिखिएगा स्टूडेंट आप लोग, डिफरेंस बिटवीन, नेक्स्ट यहीं से अगर हम लोग देखते हैं तो दैट इज डिफरेंस बिटवीन कि क्या-क्या अंतर होता है, क्या-क्या डिफरेंस होता है। तो difference between micro processor unit and microcontroller system MCS, ठीक है, this is difference between microprocessor unit and microcontroller system, ठीक है, कि क्या-क्या डिफरेंस होता है, क्या-क्या अंतर होता है आपके माइक्रो प्रोसेसर में और आपके माइक्रो कंट्रोलर में, दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो फटाफट से एक चार्ट बना लीजिए, सीरियल नंबर आ जाएगा, फिर आपका micro processor and then micro controller, ठीक है, एक छोटे से चार्ट को फटाफट से बना लें, ठीक है। क्लास का आप लोग नोट्स साथ के साथ बनाते रहें, फिर बाद में आप लोग पीडीएफ ढूंढते हैं तो उससे अच्छा ये है कि अपने हाथों से अपने अकॉर्डिंग लिखें चीज़ों को, ठीक है, अपने समझने के हिसाब से लिखें। तो ये देखिएगा, सबसे पहले बात करते हैं सीरियल नंबर की, फिर यहीं से तरह से इसको लेकर चलते हैं ऊपर आपके हेडिंग को, फिर बात आ जाएगी स्टूडेंट आप लोगों का, यहीं से अगर हम लोग देखते हैं तो एक साइड माइक्रो प्रोसेसर हो जाएगा और एक साइड आपका माइक्रो कंट्रोलर हो जाएगा। चलिए तो लिखिएगा यहाँ पर, सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं, ये हो गया स्टूडेंट आप लोगों का दिस इज सीरियल नंबर, ठीक है। यहाँ से सबसे पहले आप लोग सीरियल नंबर को लिखें, ठीक है। फिर बात आती है आपके माइक्रो प्रोसेसर की। एक मिनट, कुछ स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं, अभी देखते हैं आपके कमेंट्स को। माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है। फिर बात करते हैं स्टूडेंट आपके माइक्रो कंट्रोलर की। जो भी डाउट हो आप लोग तुरंत पूछें, ठीक है। और सभी स्टूडेंट ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जितने भी नए स्टूडेंट हैं आप लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक क्वेश्चन पूछना है, माइक्रो प्रोसेसर फास्ट होता है या microcontroller? Less number of pins in microprocessor, नहीं, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर और कंट्रोलर दोनों में बराबर पिन होती हैं। 40 पिन का ही 8085 भी होता है और 40 पिन का ही 8051 भी होता है। दूसरी बात, फास्ट कौन होगा? फ्रीक्वेंसी देखिए जरा, माइक्रो प्रोसेसर के लिए ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी कितना होता है? 3 मेगाहर्ट्ज होता है। वहीं कंट्रोलर के लिए कितना होता है? 12 मेगाहर्ट्ज होता है। इतना पता है आपको। अब ये बात पता है तो आप फिर इस हिसाब से अपने टाइम को भी निकाल सकते हैं कि कितना टाइम लगने वाला है और उसके हिसाब से स्पीड भी बता सकते हैं, ठीक है। सर यह क्लास आईटीआई इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिकल के लिए भी है क्या DRDO में? माइक्रो कंट्रोलर आप लोगों के पास बेसिक इंट्रोडक्शन आ सकता है, बहुत ज़्यादा नहीं आता है, ठीक है।
MICROCONTROLLER फास्ट होगा। अच्छा कैसे? फ्रीक्वेंसी किसकी कम है ये देखना जरा, फ्रीक्वेंसी किसकी कम है। सर ये क्लास यूट्यूब में फ्री चलेगा क्या? ये यूट्यूब पर ही फ्री ऑफ कॉस्ट आपका रहेगा। डेली आप लोगों को 3 बजे बस ज़्यादा से ज़्यादा लाइव रहना है, ठीक है, और वीडियो को लाइक और शेयर करनी है। हाँ, अगर आप लोगों की संख्या घटी तो क्लास होने की प्रोबेबिलिटी भी घटी है, याद रखना। जितनी ज़्यादा आप लोगों की स्ट्रेंथ होगी उतनी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी क्लास के होने की, जितनी कम आपकी संख्या उतनी कम क्लास होने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है। चलिए, तो अब मैं बात करता हूँ स्टूडेंट माइक्रो प्रोसेसर और कंट्रोलर में डिफरेंस की। सबसे पहला और सबसे बड़ा डिफरेंस जो आता है स्टूडेंट आप लोगों का, वो क्या आता है स्टूडेंट आपका कि माइक्रो प्रोसेसर जो होता है वो डिपेंड करता है अदर चिप्स पर। तो यहाँ से देखिएगा स्टूडेंट, ये क्या निकल के आता है आपका, डिपेंड्स ऑन अदर चिप्स, ठीक है, कि ये आप लोगों के अदर चिप्स पर डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन अदर चिप्स। वहीं मैं माइक्रो कंट्रोलर की बात करता हूँ, ठीक है, तो इट इज इंडिपेंडेंट, ये आप लोगों का इंडिपेंडेंट होता है क्योंकि, क्योंकि क्या होता है इंडिपेंडेंट, क्योंकि यहाँ पर सभी चीज़ें आपकी इनबिल्ट होती हैं, इसमें आंतरिक रूप से सभी चीज़ें उपस्थित होती हैं। वो सभी चीज़ें कौन सी स्टूडेंट आप लोगों की, ये देखेगा कि यहाँ पर अगले डिफरेंस में मैं इस बात को लिख भी रहा हूँ कि देयर इज नो रैम और रोम, कि यहाँ पर रैम और रोम इनबिल्ट नहीं होता है, ठीक है, अंदर से नहीं होता है, बाहर से मेमोरी एलिमेंट कनेक्ट करना होता है। बहुत बड़ा डिफरेंस है माइक्रो प्रोसेसर और कंट्रोलर में। प्रोसेसर में पहले से कोई भी मेमोरी नहीं होता है, रैम होता आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम होता आपका रीड ओनली मेमोरी। वहीं अगर मैं बात करता हूं माइक्रो कंट्रोलर की, तो ये होता है स्टूडेंट आपका कि इट हैज इनबिल्ट, ठीक है, इसके अंदर ही क्या होता है स्टूडेंट आपका रैम एंड रोम होता है। यहाँ पर रैम और रोम दोनों क्या होते हैं आपकी इनबिल्ट होते हैं इसी के अंदर, ठीक है। तो ये एक अपने आप में मेजर डिफरेंस है कि माइक्रो प्रोसेसर में कोई भी आपका मेमोरी इनबिल्ट नहीं होता है, जबकि कंट्रोलर में पहले से मेमोरी आपका इनबिल्ट होता है, ठीक है। इतना सर एड्रेस बस का भी एरो डाउनवर्ड, एड्रेस बस का भी एरो आपका, एड्रेस बस भी आउटवर्ड होती है। बस का मतलब होता है आपका पैरेलल वायर से। एड्रेस बसेस जो होती हैं वो डायरेक्शन कैसे रखती हैं, आउटवर्ड रखती हैं, एड्रेस को बाहर भेजने का काम करती हैं। ऐसे ही कंट्रोल बस होगी तो जो बाहर से डिवाइस होगी उसे कंट्रोल करेगा। हाँ, अगर डेटा होगा तो वो हो सकता है इनपुट हो तो इनवर्ड डायरेक्शन, आउटपुट हो तो आउटवर्ड। इसीलिए कैसे डायरेक्शन ली, बाई डायरेक्शनल ली थी। सही है इतना?
Memory inbuilt in computer, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर फास्ट होगा क्योंकि वन अपॉइंट टी होता है, बिल्कुल सही बात है। वही बात मैं आपको समझा भी रहा था कि फ्रिक्वेंसी देखें और आप टाइम निकाल सकते हैं, स्पीड निकाल सकते हैं। तो दो बेसिक डिफरेंस तो पता चल गए कि माइक्रो प्रोसेसर डिपेंड करता है अदर डिवाइसेस पर, जबकि कंट्रोलर आपका डिपेंड नहीं करता है, ठीक है इतना। चलिए अब अगली बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की कि अगर हम लोग बात करें यहाँ क्या होता है स्टूडेंट आपका माइक्रो प्रोसेसर की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर सिंगल मेमोरी मैप होता है। सिंगल मेमोरी मैप कहने का मतलब है स्टूडेंट आप लोगों का क्या कि यहाँ आपका सिंगल मेमोरी मैप, डेटा और प्रोग्राम कैसे होते हैं स्टूडेंट आपके, सेम मेमोरी में होते हैं या सिंगल मेमोरी में होते हैं, जबकि यहाँ माइक्रोकंट्रोलर में डेटा और प्रोग्राम सेपरेट मेमोरी में होते हैं, अलग-अलग मेमोरी में होते हैं। तो ये आ जाएगा स्टूडेंट आपका सेपरेट मेमोरी मैप, ठीक है, सॉरी यहाँ पर क्या होता है आपका सेपरेट मेमोरी मैप, कि एक केस में डेटा और जो आप लोगों का क्या होगा प्रोग्राम होगा वो सिंगल मेमोरी में होगा या इंस्ट्रक्शंस होंगे वो सिंगल मेमोरी में होंगे, और यहाँ आप लोगों का इंस्ट्रक्शंस और डेटा अलग-अलग मेमोरी में होता है। क्लियर इतना? चलिए तो सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इससे आगे के डिफरेंसेस को हम अगली क्लास में, नेक्स्ट क्लास में सेम इसी टाइम पर 3 बजे यहीं अपने चैनल ead online classes पर लाइव रहेंगे। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें, नोट्स को साथ के साथ बनाते रहें आप लोग, ठीक है। और बाकी इसके ठीक बाद 4 बजे से आप लोगों की क्लास है इंग्लिश की, जो DRDO स्पेशल क्लास चल रही है, तो वहाँ पर भी आप लोग सभी लोग लाइव ज़रूर रहें। तो आज के इस सेशन को यहीं पर स्टॉप करते हैं स्टूडेंट हम लोग। UPPCL-JE इस बार आपको क्लियर नहीं, टॉप 10 की लिस्ट में आकर क्लियर करना है, ठीक है। तो इसलिए अच्छे से माइक्रोकंट्रोलर को पढ़ते हुए चलें। तो आज के लिए थैंक यू स्टूडेंट्स।